बच्चों, आज हम चैप्टर करेंगे FRICTION। हम FRICTION के बारे में जानेंगे कि FRICTION क्या है, FRICTION का कारण क्या है, FRICTION की एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या है, FRICTION को कैसे कम और ज़्यादा किया जा सकता है। बच्चों, आपने वीडियो को पूरा देखना है और वीडियो को शेयर भी करना है। आपने कमेंट करके बताना है मुझे कि किस किस ने वीडियो पूरा देखा और किस किस ने वीडियो को शेयर किया। ठीक है, तो चैप्टर अब शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम है FRICTION। <clears throat> तो सबसे पहले तो हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, FRICTION को समझने की कोशिश करते हैं। जैसे हमने एक बॉल को मैदान में लुढ़का दिया तो हम देखेंगे कि कुछ टाइम के बाद वो बॉल अपने आप ही लुढ़कती लुढ़कती रुक जाएगी। तो वो बॉल क्यों रुकी? नु-, दूसरा एग्जाम्पल है, जैसे हम साइकिल चला रहे हैं, पैडलिंग कर रहे हैं, जैसे ही हमने पैडल चलाना बंद किया तो क्या देखते हैं हम कि कुछ समय के बाद जो साइकिल है वो रुक जाती है, आ-, आगे मूव करना अब बंद कर देती है। ऐसा क्यों? ठीक है, तो ऐसा क्यों है? ये है FRICTION के कारण। FRICTION क्या है? एक फोर्स है, पिछले चैप्टर में भी हमने पढ़ा था कि एक ये कॉन्टैक्ट फोर्स है। ठीक है, तो FRICTION के कारण ही वो साइकिल रुकी है और गेंद रुकी है। देखो, मान लो जैसे ये एक मार्कर है जैसे, ठीक है, अब मैंने इस मार्कर को मूव कराना है। अगर मैंने इस मार्कर को मूव कराना है तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा? मुझे फोर्स लगाना पड़ेगा। ठीक है, और अगर ये मार्कर मूव हो गया, ठीक है, और इसको मैंने रोकना है, रोकने के लिए भी इसको क्या लगाना पड़ेगा? फोर्स लगाना पड़ेगा। ये तो मैंने अपने मस्कुलर फोर्स से इसको रोक दिया, ठीक है, ए, ऐसे रोक दिया, ठीक है। मगर जैसे अब देखो, मैंने इसको फोर्स लगाया, इसको मूव कराना है, मैंने फोर्स लगाया, ये मूव हो गया, मगर क्या ये अपने आप रुक गया? थोड़ी देर के बाद ये अपने आप रुक गया, ठीक है, तो मैंने तो नहीं रोका ना इसे, ठीक है, मगर रोकने के लिए भी क्या लगाना पड़ेगा? फोर्स लगाना पड़ेगा। तो मैंने तो लगाया नहीं इस पे फोर्स, मैंने तो सिर्फ मूव कराने के लिए फोर्स लगाया था। तो किस फोर्स ने इसको रोका है? क्योंकि जो मूविंग बॉडी है उसको रोकने के लिए भी क्या लगाना पड़ेगा? एक फोर्स लगाना पड़ेगा। मैंने तो लगाया नहीं, तो किस फोर्स ने इसको रोका है? वो फोर्स क्या है? FRICTION है। ठीक है, वो फोर्स क्या है? FRICTION है। अब इसके डेफिनेशन देखते हैं क्या है। A force that opposes any relative motion between the surface of two object in contact. ठीक है, अगर दो ऑब्जेक्ट आपस में उनके बीच में कंटेक्ट है और वो मूव कर रहा है, मान लो एक ऑब्जेक्ट ऐसे इस साइड की तरफ मूव कर रहा है, तो जो FRICTION है वो उसकी हमेशा क्या करेगा, अपोज करेगा, उसको रोकेगा, ठीक है, रोकने की उसको क्या करेगा, कोशिश करेगा, ठीक है। तो हमेशा जो FRICTION होता है, FRICTION का जो फोर्स होता है वो क्या होता है भाई, अपोजिट डायरेक्शन में होता है, ठीक है। किसी भी जो अगर मोशन में है कोई चीज़, उसके अपोजिट डायरेक्शन में वो क्या करेगा, अप्लाई होगा, ठीक है। जैसे ये मान लो एक बॉक्स है, अगर बॉक्स को हम इस साइड मूव कराते हैं, इस डायरेक्शन में मूव कराते हैं, तो FRICTION का फोर्स क्या होगा, इस डायरेक्शन में लगेगा, ठीक है, उसको रोकने की कोशिश करेगा। तो आप ये याद रखना, जो फोर्स ऑफ FRICTION है वो हमेशा अपोजिट होता है किसके, मोशन के, ठीक है, डायरेक्शन ऑफ मोशन के क्या होता है, अपोजिट होता है, ठीक है। नंबर दूसरी बात, अब ये कॉज क्या है FRICTION का, ये FRICTION होता क्यों है, ठीक है, कैसे लगता है ये FRICTION का force. Friction is caused by interlocking of irregularities in the surface of the two objects, uh, which are in contact with each other. Friction का कारण क्या है? FRICTION का कारण है irregular, uh, irregularities जब इंटरलॉक हो जाती हैं। अब देखो, जैसे ये एक रजिस्टर है, पेज है इसका, हमें दिख रहा है कि ये बहुत ही एकदम से स्मूथ पेज है, एकदम प्लेन पेज है, ठीक है। और ये जैसे टेबल है, टेबल देख रहे हैं हम, बिल्कुल स्मूथ है, ठीक है। मगर अगर हम इसको माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो ये बिल्कुल स्मूथ नहीं है, हंड्रेड परसेंट स्मूथ नहीं है। इस दुनिया में कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट स्मूथ नहीं है, ठीक है। तो क्या है भाई, तो माइक्रोस्कोप से जब देखेंगे तो इसमें, इस कॉपी के पेज पे या टेबल पे क्या होगी भाई, इर्रेगुलरिटीज होंगी, ऐसे कुछ इस टाइप का हमें दिखेगा, ठीक है, इस टाइप का दिखेगा, ठीक है। अगर इस चीज़ पे हम कोई चीज़ मूव कराते हैं, मान लो हमने ये मूव करा रहे हैं, ठीक है, ये एक बॉक्स है, इसको मूव करा रहे हैं, तो ये भी क्या है भाई, बिल्कुल प्लेन नहीं है, या ये ले लें, ठीक है, तो ये भी बिल्कुल प्लेन नहीं है, इसके सरफेस पे भी क्या है, इर्रेगुलरिटीज हैं, ठीक है। अगर ये सरफ ये है, मूव करा रहे हैं इसको, तो इसके सरफेस पे भी इसी टाइप की इर्रेगुलरिटीज है, ठीक है, कुछ ऐसे ऐसे हो सकती हैं, ठीक है। मगर जब हम क्या कराते हैं भाई, एक सरफेस, ये सरफेस है, इस पे कोई ऑब्जेक्ट को मूव कराते हैं या कोई ऑब्जेक्ट रखते हैं, तो क्या होगा भाई, ये चीज़ इस चीज़ के अंदर क्या हो जाएगी, ये इर्रेगुलरिटीज इसकी इर्रेगुलरिटीज में क्या हो जाएंगी, धस जाएंगी, इंटरलॉक हो जाएंगी, एक तरह से क्या लग जाएगा, ताला सा लग जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर ये जैसे ये है, इसके अंदर ये धस जाएंगी, ठीक है, और ये इसी के कारण, इसी इंटरलॉकिंग के कारण क्या होता है भाई, FRICTION पैदा होता है, ठीक है। तो ये है cause of FRICTION।
तो आपने कॉज ऑफ FRICTION के बारे में जान लिया है। अब हम देखते हैं फैक्टर अफेक्टिंग FRICTION। FRICTION को कौन से फैक्टर जो हैं वो अफेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले FRICTION of direction depends on, force of FRICTION depends on, किस पे डिपेंड करता है? Nature of the two surface in contact, ठीक है, अ, जो कॉन्टैक्ट में जो दो सरफेस आ रहे हैं उनके नेचर पे डिपेंड करता है, ठीक है। अगर सरफेस क्या है, स्मूथ है, अगर सरफेस क्या है, स्मूथ है, तो FRICTION क्या होगा, कम होगा कि ज़्यादा होगा? FRICTION, अ, जितना स्मूथ सरफेस होगा उतनी इर्रेगुलरिटीज क्या होंगी, कम होंगी, ठीक है। तो जितना स्मूथ होगा सरफेस, दोनों सरफेस स्मूथ होंगे, उतना ही FRICTION क्या होगा, कम होगा। और जितना सरफेस क्या होगा, रफ होगा, खुरदरा होगा, उतना ही FRICTION ज़्यादा होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे मान लो आप सड़क पर साइकिल चला रहे हो और आप खेत में साइकिल चला रहे हो, तो कहाँ FRICTION ज़्यादा होगा, कहाँ आपका जोर ज़्यादा लगेगा? आप कहोगे जो खेत में साइकिल चलाएँगे तो वहाँ पे हमारा जोर ज़्यादा लगेगा, वहाँ पे FRICTION ज़्यादा होगा, ठीक है। इस कारण हमारा साइकिल चलाने में जोर भी ज़्यादा लगेगा। और जो सड़क है, सड़क में FRICTION कम होगा क्योंकि सड़क क्या है, स्मूथ है। और जो खेत है, अगर खेत में साइकिल चलाते हैं तो खेत क्या है, उसमें इरेगुलरिटीज ज़्यादा हैं, इसलिए वहाँ पे FRICTION भी ज़्यादा होगा। तो किस पे डिपेंड करता है, nature of the two surface पे डिपेंड करता है। दूसरा, force pressing the two surface together, और जो फोर्स लग रहा है उस पे, अ, मतलब जो force, uh, pressing the two surface together, जो फोर्स उनको प्रेस कर रहा है, जो दो सरफेस को प्रेस कर रहा है, उस पे भी डिपेंड करता है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है वेट पे डिपेंड भी करता है। जैसे ये है, मान लो ये एक ब्लॉक है, मान लो इसका वेट 10 किलो है, ठीक है, और मैं इसको अगर मूव कराना चाहता हूँ तो मुझे जोर लगाना पड़ेगा कुछ, हो गया मूव। अब इस 10 किलो की जगह अगर मैं 50 किलो का लेता हूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा, अब इन जो ये कॉपी है और ये जो ब्लॉक है इसके बीच में अब क्या हो जाएगा, FRICTION ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि वेट क्या करेगा, उसको प्रेस करेगा। प्रेस करने से जो इरेगुलरिटीज़ है वो भी ज़्यादा क्या हो जाएँगी, ज़्यादा इंटरलॉक हो जाएँगी आपस में, धंस जाएँगी ज़्यादा एक दूसरे के बीच में, ठीक है। तो FRICTION भी क्या हो जाएगा, अभी बढ़ जाएगा, यानी कि वेट जितना होगा बॉडी का तो FRICTION भी क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। अब करेंगे हम टाइप ऑफ FRICTION, ठीक है। टाइप ऑफ FRICTION कितनी टाइप का होता है, पहले है स्टैटिक FRICTION। Static FRICTION, static का मतलब होता है जब कोई चीज एक जगह पे पड़ी हो, हिले डुले ना, उसको स्टैटिक कहते हैं, ठीक है। We call the force of FRICTION as static FRICTION when it exist between two surface in, in contact between which there is no relative motion. कोई भी दोनों, जैसे मैं ये कॉपी है, ठीक है, और ये मैंने ब्लॉक रख दिया, ठीक है, तो अब इन दोनों के बीच में ना तो कॉपी मूव कर रही है और ना ही ये ब्लॉक मूव कर रहा है, तो इन दोनों के बीच में कौन सा फ्रिक्शन काम करेगा, स्टैटिक फ्रिक्शन काम करेगा। अभी मैं बताता हूँ कैसे। In the other word the force of friction which balances the applied force, और ये जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है वो अप्लाइड फोर्स को क्या कर देता है, बैलेंसिंग कर देता है, ठीक है। अब static friction is self adjusting force, इसको सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स कहते हैं। अभी मैं बताऊंगा कि क्यों कहते हैं। However it can increase only up to a certain limit, और ये जो स्टैटिक फ्रिक्शन है इसकी एक लिमिट होती है, उस लिमिट के बाद ये अप्लाई नहीं होता ये, ठीक है। The maximum value of the force of the static friction comes into play when the body is just sliding over the horizontal surface. और मैक्सिमम फ्रिक्शन कब होता है ये स्टैटिक फ्रिक्शन, जब तब होता है जब बॉडी क्या भाई मूव करना शुरू कर देती है, ठीक है। It is called the limiting force of friction, इस it is called the limiting force, इसको लिमिटिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन भी कहते हैं। अब ये सारी बातें मैं समझाता हूँ कि क्यों कहते हैं इसको ऐसा। अब जैसे ये ये टेबल है, टेबल के ऊपर मैंने रख दिया भाई एक ब्लॉक, ठीक है, टेबल के ऊपर हमने ब्लॉक रख दिया, तब अब इन दोनों के बीच में कौन सा कौन सा फ्रिक्शन पैदा हो जाएगा, स्टैटिक फ्रिक्शन पैदा हो जाएगा। इसकी ब्लॉक की इरेगुलरिटीज़ और टेबल की जो इरेगुलरिटीज़ हैं ये आपस में क्या हो जाएंगी, इंटरलॉक हो जाएगा, ठीक है। मान लो ये है पचास किलो का है, ठीक है, पचास किलो का है ये ब्लॉक, और मैंने लगाया इस पर फोर्स कितना लगाया, मान लो मैंने फोर्स लगाया twenty newton, twenty newton force लगाया जब मैंने, तो ये ब्लॉक हिला नहीं, ठीक है। मैंने ट्वेंटी न्यूटन इधर से फोर्स लगाया और फ्रिक्शन ने भी उधर से क्या कर दिया, स्टैटिक फ्रिक्शन ने भी उधर से क्या कर दिया, ट्वेंटी न्यूटन फोर्स लगा दिया। तो क्या हो गया, आपको पता है ना, इक्वल और अपोजिट फोर्स एक दूसरे को क्या कर देते हैं, जीरो कर देते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, फोर्स क्या है, ये मूव करा ही नहीं, ठीक है। तो फिर मैंने क्या किया, इस फोर्स को बढ़ा दिया, ट्वेंटी से मैंने कर दिया फिफ्टी न्यूटन कर दिया। अब फिफ्टी न्यूटन जोर लगाया मैंने, फोर्स लगाया इस पर, तब भी नहीं हिला ये। तो फ्रिक्शन ने भी उधर से क्या कर दिया, फ्रिक्शन भी अपने आप को एडजस्ट कर रहा है, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन भी, फ्रिक्शन ने भी उधर से क्या लगा दिया भाई, फिफ्टी न्यूटन का फोर्स लगा दिया। मैंने फिफ्टी न्यूटन लगाया, फ्रिक्शन ने भी फिफ्टी न्यूटन लगा दिया। मैंने ट्वेंटी न्यूटन लगाया था, फ्रिक्शन ने भी उधर से फोर्स लगा दिया ट्वेंटी न्यूटन का। दोनों फोर्स क्या हो गए भाई, अपोजिट फोर्स थे, क्योंकि फ्रिक्शन का फोर्स अपोजिट होता है, ठीक है। तो जीरो हो गया फोर्स, नेट फोर्स जीरो, ये हिला ही नहीं, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने लगा दिया सेवेंटी न्यूटन फोर्स, ठीक है। सेवेंटी न्यूटन फोर्स लगाते ही इसका इतना ही बस, ये जो स्टैटिक FRICTION था इसकी इतनी ही पावर थी। बस आप ये लगाओ कि 70 न्यूटन लगाते ही ये ब्लॉक क्या भाई मूव करने लग गया, ठीक है। तो ये मूव क्यों किया इसी, तो इस एग्जांपल से अगर देखें तो 70 न्यूटन ही जो इस जो स्टैटिक FRICTION कितना था इसका 70 न्यूटन ही था। 70 न्यूटन के बाद क्या भाई ये ब्लॉक चलना शुरू हो गया, इसलिए इसको क्या कहते हैं भाई, अब ये इसको अपोज नहीं कर पाया, जो मैंने फोर्स लगाया 70 न्यूटन इसको अपोज नहीं कर पाया, ठीक है। इसको ये जो FRICTION है इसका अपोज नहीं कर पाया और ये बॉडी मूव होनी शुरू हो गई, ठीक है। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं, सेल्फ एडजस्टिंग FRICTION भी कहते हैं, क्योंकि ये अपने आप को एडजस्ट करता है, जितना हम फोर्स लगाते हैं उतना ये लगाता है, मगर उसकी एक लिमिट होती है, उस लिमिट के बाद क्या होता है भाई, बॉडी मूव करनी शुरू हो जाती है, ठीक है। तो ये था इसमें। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट टाइप है भाई स्लाइडिंग FRICTION, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, स्लाइडिंग FRICTION। अब नाम से ही पता लग रहा है, स्लाइड का मतलब होता है किसी चीज को घसीटना, ठीक है। जैसे ये है, तो मैंने इसको क्या किया है, स्लाइड किया है। क्या किया है, स्लाइड। यहाँ था, इसे फोर्स लगाया, ये क्या हो रहा है, स्लाइड हो रहा है सरफेस के ऊपर, इस सरफेस के ऊपर ये क्या हो रहा है, स्लाइड हो रहा है, ठीक है। अब we call the force of friction between two object when one of them is sliding over the surface of the other. जब एक ऑब्जेक्ट दूसरे के ऊपर क्या करना लगे, स्लाइड करने लगे, तो इसी को ही क्या बोलेंगे हम, स्लाइडिंग FRICTION बोलेंगे। और ये वाला FRICTION होता है वो किससे स्मॉलर होता है, स्टैटिक FRICTION से कम होता है। स्लाइडिंग FRICTION स्टैटिक FRICTION से क्या होता है, कम होता है, ठीक है। अब ये मान लो ये ब्लॉक इस पर रखा है, ठीक है, ब्लॉक इस पे रखा है, टेबल पे रखा है, तो ये ब्लॉक और टेबल के बीच में कौन सा FRICTION काम करेगा, स्टैटिक FRICTION काम करेगा, ठीक है। अभी जैसे हमने एग्जांपल लिया था, तो जैसे पहले 20 लगाया, ट्वेंटी, ट्वेंटी न्यूटन फोर्स लगाया, फिर 50 न्यूटन लगाया, फिर 70 न्यूटन फोर्स जैसे ही लगाया, एग्जाम्पल की बात कर रहा हूँ मैं, तो ये क्या हो गया भाई, ये मूव होना शुरू हो गया, ये मूव होना शुरू हो गया, ठीक है। अब एक बारी जब कोई चीज़ मूव होनी शुरू हो जाती है तो फिर कम फोर्स लगाना पड़ता है। आपने भी देखो, करके देख लेना, आप किसी बॉक्स को हिला के देखना, मूव करा के देखना, एक बारी जब वो मूव करना शुरू होता है तो अगर उतना ही फोर्स हम लगा के रखें तो अब कम फोर्स की ज़रूरत होती है उसको मूव करने में। एक बारी शुरू में जोर लगता है हमारा, फिर एकदम से वो चल पड़ता है, ठीक है, और फिर कम फोर्स लगता है हमारा। इसका मतलब क्या है, जो स्लाइडिंग FRICTION है वो स्टैटिक FRICTION से क्या होता है, ए लिटिल लेस, कम होता है, स्मॉलर होता है, ठीक है। यानी कि जो स्टैटिक FRICTION है वो ज़्यादा होता है और स्लाइडिंग FRICTION क्या होता है, एक बार जब ऑब्जेक्ट स्लाइड करना शुरू कर देता है तो हमारा जोर कम लगता है। तो स्लाइडिंग FRICTION क्या होता है, कम होता है, किससे, स्टैटिक FRICTION से, ठीक है। अब आप कहोगे, अब एक क्वेश्चन है, why it is easier to keep on moving. अब कीप ऑन मूविंग ईजियर क्यों है? जब कोई ऑब्जेक्ट मूव करना शुरू कर देता है तो उसको क्या भाई मूव करना आसान क्यों हो जाता है, ठीक है। इस ये पूछ रहा है कि जब हम, जब ऐसे पड़ी हो कोई चीज़ तब ज़्यादा जोर लगता है, और जब चलना शुरू हो जाए तो क्या होता है भाई, हमारा कम जोर क्यों लगता है। तो इसका आंसर ये है, once the motion start the contact, uh, the contact point on one surface do not get enough time to, uh, lock into the contact point of the other surface. इसका कारण ये है कि अब जो इसकी, uh, जो सरफेस, जो मान लो ये टेबल है, टेबल की इरेगुलरिटीज और इस बॉक्स की इरेगुलरिटीज को बहुत कम टाइम मिलता है इंटरलॉक होने में, ठीक है। तो हम इसलिए ये क्या होता है भाई, मूव करना शुरू कर देता है और हमारा फोर्स क्या लगता है, कम लगता है, ठीक है, क्योंकि उसको टाइम नहीं मिलता इंटरलॉक होने का। जो इसकी इरेगुलरिटीज है और जो इसकी इरेगुलरिटीज है, दोनों को लॉक होने में, लॉक होने के लिए टाइम ही नहीं मिलता, बहुत कम टाइम मिलता है, इसलिए हमारा जोर क्या लगता है भाई, कम लगता है, ठीक है। अब आ गया भाई नेक्स्ट टाइप आ गया भाई, थर्ड इसका टाइप आ गई। हमने स्टैटिक FRICTION पढ़ लिया, आ, फिर उसके बाद पढ़ लिया हमने स्लाइडिंग FRICTION। अब हम देखेंगे भाई रोलिंग FRICTION। नाम से ही पता लग रहा है रोल, रोलिंग FRICTION। ये क्या है, इसमें बॉडी क्या करेगी, रोल करेगी, यानी कि किसका सहारा लेगी, पहिए लग जाएँगे। अब, अब क्या लग जाएँगे, पहिए लग जाएँगे। पहले, पहले वाला केस क्या था, ऐसे ही पड़ा है हमारा बॉक्स। दूसरे केस में हमने क्या करा था, उसको स्लाइड किया था। और तीसरे केस में अगर इसी बॉक्स पे पहिए लगा दिए जाएँ, इसी बॉक्स पे अगर पहिए लगा दिए जाएँ, व्हील लगा दिए जाएँ, तो अब FRICTION, आपने देखा होगा, अ, एक बैग है, ठीक है, एक बैग है, अगर बैग पे पहिए नहीं लगे हुए हैं और हमने उसको घसीटना है, स्लाइड करना है, तो हमारा जोर लगेगा। मगर उसी बैग पे अगर पहिए लगा दिए जाएँ, ठीक है, तो वो आसानी से खिंच जाएगा, यानी कि FRICTION बहुत ही कम होगा, तभी तो हमारा जोर कम लगेगा। जितना FRICTION ज़्यादा होगा उतना ही हमारा जोर लगेगा, उतना ही हमें फोर्स लगाना पड़ेगा उसको मूव करने के लिए, ठीक है। आपने देखा होगा एक बड़ा सा बैग है, अगर उस पे पहिए लगे हुए हैं तो उसको एक छोटा सा बच्चा भी खींच लेगा, ठीक है, मगर उस पे पहिए नहीं लगे हुए हैं तो वो बच्चा उसको शायद ना खींच पाए, ठीक है। तो कहने का मतलब है जो रोलिंग FRICTION होता है वो सबसे कम होता है। जितना FRICTION कम होगा उतना ही हमारा जो फोर्स है उसको खींचने में कम लगेगा, ठीक है। तो रोलिंग FRICTION क्या है, Rolling friction is the force of friction that comes into play when body rolls over the surface of another body. जब एक बॉडी दूसरे पे क्या करनी शुरू कर दे, रोल करनी शुरू कर दे, यानी कि पहिए लग जाएं उस पे, ठीक है, या फिर एक गेंद, गेंद टाइप की, जैसे गेंद घूमती है, गेंद चलती है, तो गेंद भी क्या कर रही है भाई, रोल कर रही है, या पहिए लग जाए तो उसको क्या बोलेंगे हम, हम बोलेंगे उसको रोलिंग फ्रिक्शन। और ये क्या होता है, it is much less than the force of sliding friction. ये स्लाइडिंग फ्रिक्शन से भी कम होता है, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आ सकता है। Static friction, sliding friction, rolling friction. सबसे ज़्यादा होता है स्लाइडिंग फ्रिक्शन, स्टैटिक फ्रिक्शन, उसके बाद स्लाइडिंग फ्रिक्शन और उसके बाद होता है रोलिंग फ्रिक्शन। रोलिंग फ्रिक्शन सबसे कम, फिर उससे ज़्यादा स्लाइडिंग, फिर उससे ज़्यादा स्टैटिक, यानी कि सबसे ज़्यादा होता है स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पे उससे कम होता है स्लाइडिंग फ्रिक्शन और सबसे कम क्या होता है, रोलिंग फ्रिक्शन, ठीक है। अगर कोई चीज़ पड़ी है ऐसे, अगर हमने उसको हिलाना है, मूव कराना है, तो हमारा सबसे ज़्यादा जोर लगेगा। अब एक बॉडी अगर मूव करने लग गई तो हमारा इससे मान लो इसमें टेन न्यूटन लग रहा है इस बॉडी को मूव, अ, हिलाने में, मूविंग स्टार्ट कराने में टेन न्यूटन का फोर्स लगा, और जब इसको करेंगे तो मान लो अब लगा, हम एक बारी मूव करने लगी बॉडी तो हमारा फोर्स और कम लगेगा, जब स्लाइड करने लगी तो मान लो नाइन न्यूटन लगेगा। और जब रोलिंग, जब इस पे पहिए लगा दिए, थर्ड केस में जब पहिए लगा दी तो अब हमारा फोर्स और भी कम लगेगा, बहुत कम लगेगा, तो हमारा शायद काम चल जाए टू न्यूटन में, ठीक है। ये मैंने एक क्या लिया है, एग्जाम्पल लिया है, ठीक है। अब आगे है, अब आगे है फ्रिक्शन ए नेसेसरी इविल, ठीक है। फ्रिक्शन क्या है, जरूरी भी है, और ये क्या है, नेसेसरी इविल, यानी कि एक आवश्यक बुराई, ठीक है। ये बुराई भी है मगर ये बुराई हमारे लिए ज़रूरी भी है, इसके बगैर हम बहुत से ऐसे काम हैं जो नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हम फ्रिक्शन की नेसेसिटी के बारे में पढ़ेंगे कि ये ज़रूरी क्यों है, ठीक है। अगर फ्रिक्शन ना हो तो हम कई काम नहीं कर सकते। सबसे पहला काम है वॉकिंग ऑन द ग्राउंड। हम चलते किसके कारण है, हम फ्रिक्शन के कारण ही चल पाते हैं, नहीं तो हम चल ही नहीं पाएंगे, तुरंत हम क्या हो जाएंगे, फिसल जाएंगे, गिर जाएंगे, ठीक है। आपने देखा होगा आ, कोई केले का छिलके पे अगर किसी का पैर पड़ जाए तो क्या होता है, वो एकदम से गिर जाता है, एकदम से गिर जाता है। क्यों फिसल जाता है? क्योंकि जो केले का छिलका क्या होता है, चिकना होता है, चिकनाई के कारण क्या हो जाता है, फ्रिक्शन कम हो जाता है। अभी हमने पढ़ा है जितना स्मूथ क्या होगा, सरफेस होगा, उतना फ्रिक्शन कम होगा, तो हम गिर जाएंगे, ठीक है। तो एक, एक मतलब इत-, कुछ अमाउंट तो हमें चाहिए ही फ्रिक्शन का, अगर हमें क्या करना है, वॉक करना है। When we walk the, when we walk we push the ground under our feet in the backward direction. हम पीछे की तरफ पुश करते हैं ग्राउंड को, और फ्रिक्शन इसके अपोजिट हम इधर करते हैं ग्राउंड को, ठीक है, और जो फ्रिक्शन होता है वो आगे की तरफ हमें ले जाता है, तो, तो इसका मतलब क्या है, हम आराम से मूव कर जाते हैं। अगर फ्रिक्शन ना होता तो हम चल ही ना पाते, एकदम से गिर जाते, ठीक है। फॉर रोलिंग, रोलिंग के लिए भी फ्रिक्शन जरूरी है, ठीक है। The friction between tyre and road is necessary. Tyre और रोड के बीच में फ्रिक्शन ज़रूरी है। अगर फ्रिक्शन ना हो तो हमारी गाड़ी क्या हो जाएगी, तुरंत ही फिसल जाएगी। और बिल्कुल भी अगर फ्रिक्शन ना हो तो क्या होगा भाई, टायर मूव ही नहीं करेगा, अपनी जगह पे ही वो टायर ऐसे ऐसे घूमता रहेगा, आगे चलेगा ही नहीं, ठीक है। तो रोलिंग के लिए भी, ठीक है, फ्रिक्शन ज़रूरी है। आगे आ गया performing small day to day activities. कई एक्टिविटीज़ हैं जिसको करने के लिए फ्रिक्शन की ज़रूरत है, जैसे राइटिंग, राइटिंग कर रहा हूँ तो राइटिंग करने के लिए भी फ्रिक्शन की ज़रूरत है, ठीक है। अगर ये सरफेस इतना चिकना हो जाए कि फ्रिक्शन हो ही ना इसमें, तो क्या होगा, लिख सकेंगे? नहीं लिख सकेंगे। फ्रिक्शन के कारण ही पेंसिल के सिक्के और इस पेज के बीच में फ्रिक्शन है तभी हम लिख पा रहे हैं, और तभी ये पेंसिल का जो आपको ये कलर है, ये जो ये ब्लैक कलर है, तभी आपको ये दिख रहा है, क्योंकि फ्रिक्शन इसमें पेज में क्या है, इरेगुलरिटीज़ हैं, और ये जो पेंसिल का कलर है इस पे चिपक जाता है, इसके कारण हमें, हम लिख पाते हैं। ऐसी होल्डिंग थिंग्स, कोई चीज़ हमने होल्ड करनी है तो मान लो मैंने इसको पकड़ा है, होल्ड, होल्ड करना है, इसको होल्ड करना है, हाथ में पकड़ना है, तो ये भी फ्रिक्शन के कारण ही है। अगर फ्रिक्शन ना हो तो क्या होएगा, ये हम इसको पकड़ पाएँगे? नहीं पकड़ पाएँगे, एकदम से ये फिसल जाएगा, हमारे हाथ पे आएगा ही नहीं, ठीक है। अगर हमने माचिस वगैरह जलानी हो तो उसमें भी किसका यूज़ होएगा, फ्रिक्शन का ही यूज़ होएगा, ठीक है। जब दो सरफेस के बीच में इरेगुलरिटीज़ होंगी तभी माचिस जलेगी, अगर बिल्कुल वो चिकनी है तो वो जलेगी ही नहीं, ठीक है। अब ये हमने पढ़ लिया। अब फ्रिक्शन एंड इविल, अब बुराई क्यों है फ्रिक्शन, बुरी क्यों है फ्रिक्शन, ठीक है। अब friction consuming a part of useful energy available to us, ठीक है। फ्रिक्शन के कारण हमें क्या लगानी पड़ती है भाई, एनर्जी लगानी पड़ती है, ठीक है। जैसे हमने बॉक्स वाला एग्जाम्पल लिया था, अगर ये बॉक्स है, इसको हमने इसको हमने क्या करना है, अगर मूव कराना है तो हमें क्या लगाना पड़ेगा, फोर्स लगाना पड़ेगा। और पहले वाला, पहला फोर्स किसके खिलाफ लगाना पड़ेगा, फ्रिक्शन के खिलाफ लगाना पड़ेगा। मान लो ये लग रहा है, अ, सेवेंटी न्यूटन, अ, फ्रैक-, अ, फ्रिक्शन कितना लगा रहा है फोर्स, सेवेंटी न्यूटन लगा रहा है, तो हमें सेवेंटी न्यूटन से ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा तब ये मूव करेगा, ठीक है। तो हमें फ्रिक्शन क्या करता है भाई, हमारी जो यूज़फुल एनर्जी को क्या करता है, आ, मतलब इस, आ, हमें अपनी एनर्जी लगानी पड़ती है इसको फ्रिक्शन को आ, हटाने के लिए। नंबर दूसरा क्या है, friction is responsible for a lot of wear and tear. Friction के कारण ही वियर एंड टीयर होता है। जैसे हमारे जूते घिस जाते हैं वो भी फ्रिक्शन के कारण ही होता है, क्योंकि फ्रिक्शन एक फोर्स है, ठीक है। मशीन, मशीनें होते हैं, मशीनों के पार्ट घिस जाते हैं, वो भी फ्रिक्शन के कारण ही होता है। थर्ड है The amount of energy supply to a machine gets wasted in, ठीक है। अब फ्रिक्शन के कारण क्या होता है भाई, हीट पैदा होती है। फ्रिक्शन के कारण क्या पैदा होती है, हीट पैदा होती है। और हीट के कारण हमारी जो एनर्जी है, जो हम लगा रहे हैं मशीन पे एनर्जी, वो क्या हो जाती है, वेस्ट हो जाती है, ठीक है। जैसे म-, सर्दियों में हम क्या करते हैं, ऐसे हाथों को क्या करते हैं, रगड़ते हैं। रगड़ से क्या होगी भाई, अब दो चीज़ें कॉन्टैक्ट में आएंगी आपस में तो क्या होएगा, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन पैदा होगा। फोर्स ऑफ फ्रिक्शन से क्या होगी भाई, हीट पैदा होगी। तो हमारे हाथ क्या हो जाते हैं, रगड़ते हैं तो हमारे हाथ क्या हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं, ठीक है। ऐसी जब मशीनें करती हैं आपस में, जब चलती हैं तो वो भी क्या हो जाती हैं भाई, गर्म हो जाती हैं और उनकी एनर्जी क्या हो जाती है, एक तरह से वेस्ट हो जाती है, ठीक है। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट है मेथड ऑफ इंक्रीजिंग फ्रिक्शन। तो हमें क्या भाई, कई केस ऐसे होते हैं जिसमें हमें फ्रिक्शन को बढ़ाना पड़ता है और कई केस ऐसे होते हैं जिसमें हमें फ्रिक्शन को घटाना पड़ता है, ठीक है। अब बढ़ाएंगे कैसे फ्रिक्शन को, अब एग्जांपल लेते हैं कैसे। अब आपने जूता देखा होगा या टायर देखा होगा, जूता बिल्कुल भी प्लेन नहीं होता नीचे से और टायर भी बिल्कुल प्लेन नहीं होता। उसमें क्या बने होते हैं भाई, ट्रेड्स बने होते हैं, खड्डे से बने होते हैं इस टाइप के, ठीक है। इस टाइप के क्या बने होते हैं, इस टाइप के टायर में क्या होते हैं, ऐसे ऐसे देखा होगा आपने, ठीक है, इस टाइप के बने होते हैं। क्यों बने होते हैं, हम क्यों वो बनाते हैं जूतों के, जूतों की सोल के नीचे और टायर के नीचे ऐसा क्यों बनाते हैं, ताकि फ्रिक्शन बढ़ जाए। अगर फ्रिक्शन कम होगा तो क्या होएगा भाई, हमारा पैर एकदम से फिसल जाएगा और टायर भी फिसल जाएगा। इसलिए फ्रिक्शन को हमें कई बार इंक्रीज भी करना पड़ता है। और दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, आ, जिमनास्ट होते हैं, जो जिमनास्ट आपने देखा होगा, वो जो पोल वगैरह पे ऐसे कूदते हैं, ठीक है, कलाबाजियाँ खाते हैं, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, जब उस ये पोल सा होता है उस पर लटक के ऐसे ऐसे घूमते हैं जो, ठीक है, तो वो अपने हाथ में क्या लगा लेते हैं, एक पाउडर सा लगा लेते हैं। पाउडर लगाने से क्या हो जाता है, उनका हाथ एक तरह से रफ हो जाता है। और आपको पता है जितना रफ होगा उतना फ्रिक्शन कम होगा। जब उसको इसको ये होल्ड करते हैं ऐसे, जब पोल को होल्ड करते हैं तो आसानी से वो पोल पकड़ा जाता है। अगर उनके हाथ चिकने होंगे, वो पाउडर वगैरह ना लगाएं हाथ पे, तो क्या होगा, तो क्या होगा कि वो फिसल सकते हैं। इसलिए वो हाथ में क्या लगा लेते हैं, एक पाउडर लगा लेते हैं। पाउडर के कारण क्या हो जाता है भाई, चौक पाउडर के कारण क्या होता है, फ्रिक्शन ज़्यादा हो जाता है। ज़्यादा फ्रिक्शन होने से क्या होता है भाई, आ, उनकी जो पकड़ है वो ज़्यादा हो जाती है। और ऐसे ही आपने देखा होगा कबड्डी प्लेयर क्या करते हैं, हाथ में क्या रगड़ लेते हैं भाई, मिट्टी रगड़ लेते हैं। मिट्टी रगड़ने, मिट्टी रगड़ने से क्या होगा, क्योंकि उनको दूसरे खिलाड़ी को पकड़ना होता है, ठीक है। और अगर मान लो किसी ने शरीर में अपने तेल लगा रखा है और आप उसको पकड़ोगे तो वो एकदम से फिसल जाएगा, क्योंकि सरफेस क्या हो गया, स्मूथ हो गया। जितना सरफेस स्मूथ होगा उतना फ्रिक्शन कम होगा, वो हमारी पकड़ में नहीं आएगा, ठीक है। और हम हाथ, कबड्डी प्लेयर क्यों लगाते हैं हाथ में मिट्टी, ताकि उनकी पकड़ ज़्यादा हो जाए, उनका हाथ क्या हो जाए, स्मूथ की जगह रफ हो जाए, रफ से FRICTION ज़्यादा हो जाएगा, जितना FRICTION ज़्यादा होगा उतनी पकड़ ज़्यादा होगी। ऐसी जो स्पोर्ट्समैन होते हैं उनके जूते आपने देखे होंगे, जो फुटबॉल वगैरह खेलते होंगे बच्चे या खिलाड़ी, आपने देखा होगा उनके नीचे क्या होते हैं, ऐसे स्पाइक से बने होते हैं जूतों के नीचे, ठीक है, जिसके कारण क्या उनकी ग्राउंड से पकड़ ज़्यादा बन जाती है और वो नहीं फिसलते। ये तो हमने केस करे कि FRICTION को कैसे बढ़ाना है। अब हम करेंगे भाई, कई बार हमें रिड्यूस भी करना पड़ता है, FRICTION को कम भी करना पड़ता है, उसका तरीका क्या है। तो सबसे पहला तरीका है पॉलिशिंग, पॉलिश कर दो, ठीक है, सरफेस को क्या कर दो, पॉलिश कर दो। पॉलिश करने से क्या होता है, जो इरेगुलरिटीज़ होती हैं वो भर जाती हैं और जो सरफेस है वो क्या हो जाता है, एकदम से क्या हो जाता है, चिकना हो जाता है, जिसके कारण FRICTION कम हो जाता है। तो पॉलिश करके FRICTION कम होता है। दूसरा है लुब्रिकेशन। लुब्रिकेशन का मतलब कोई तेल वगैरह लगा दें, ऑयल वगैरह लगा दें। और लुब्रिकेशन क्या होता है, तीन तरह का होता है, लिक्विड जैसे कि ऑयल, सेमी सॉलिड जैसे कि ग्रीस आपने देखी होगी, और सॉलिड जैसे कि टेलकम पाउडर, ठीक है। जैसे हम कैरम बोर्ड खेलते हैं, कैरम बोर्ड खेलते हैं तो उस पर क्या छिड़क देते हैं, हम टेलकम पाउडर छिड़क देते हैं। उसके कारण क्या होता है, सरफेस चिकना हो जाता है और जो हमारा स्ट्राइकर है वो आसानी से मूव करने लग जाता है, ठीक है। तो सॉलिड में आ जाएगा लुब्रिकेंट। लुब्रिकेंट तीन तरह के हो गए। लिक्विड में जैसे ऑयल, जैसे हम अपनी मशीनों पे ऑयल लगाते हैं, उससे फिर फॉर एग्जांपल जैसे हम लेते हैं भाई दरवाज़ा हमारा सही से बंद नहीं हो रहा, तो हम उसके जो हिंज होते हैं, कब्जे होते हैं, उस पर हम क्या लगा देते हैं, ऑयल लगा लगा देते हैं, फिर वो आसानी से मूव करना शुरू हो जाता है क्योंकि FRICTION कम हो जाता है, ठीक है। जितना FRICTION कम होगा उतनी बॉडी आसानी से मूव करेगी। ऐसी ग्रीस तो आपने देखी होगी, ठीक है, मोटरसाइकिल साइकिल पे, साइकिल पे क्या लगाते हैं हम, ग्रीस लगाते हैं ताकि वो आसानी से मूव कर पाए, ठीक है। तो दूसरा है तरीका लुब्रिकेशन। और तीसरा तरीका है बॉल बेरिंग, ठीक है। जितनी भी मशीनें होती हैं उसमें इस तरह का क्या आप देखोगे, तो पंखे की कभी मोटर ख़राब हो जाए, पंखा ख़राब हो जाए, आप मैकेनिक के पास देखना तो उसके अंदर, पंखे के अंदर क्या होएगा, बॉल बेरिंग होएगा ऐसे, ठीक है, इस टाइप के ऐसे बॉल बॉल सी बनी होंगी, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, बॉल बेरिंग बोलते हैं। बॉल बेरिंग क्योंकि जब ये घूमता है कोई चीज़, अधिकतर ये घूमने वाली चीज़ों में, मोस्टली घूमने वाली चीज़ें जितनी भी होती हैं उसमें बॉल बेरिंग लगा होता है उस मशीनों में, ठीक है। तो पंखा घूमने वाली चीज़ है, तो जब ये घूमेगा ऐसे तो आपको पता है कि रोलिंग FRICTION सबसे कम होता है, इसलिए बॉल सी बनाई होती है इसमें, ताकि जब ये इस पर रोल करे तो FRICTION कम रहे। अगर ये बॉल सी ना होती तो FRICTION क्या हो जाता, ज़्यादा हो जाता और हमारी जो, जो सामान है, इलेक्ट्रिक सामान है, वो जल्दी ख़राब हो जाता, ठीक है। तो जब इस बॉल पे मूव करेगा तो FRICTION क्या होगा, जब ये मूव करेगा तो FRICTION क्या होगा, बहुत ही कम होगा। तो बॉल बेरिंग का यूज़ करके हम FRICTION को कम कर सकते हैं, ठीक है।
अब आगे है फ्लूइड FRICTION। ये फ्लूइड FRICTION क्या होता है? जैसे कि सॉलिड, आपने सॉलिड के FRICTION के बारे में पढ़ लिया, ठीक है, अब फ्लूइड के FRICTION के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे कि फ्लूइड क्या होता है। A substance like a liquid, ठीक है, डैट कैन फ्लो इजीली, जो आराम से फ्लो कर जाए उसको क्या कहेंगे हम, फ्लूइड कहेंगे। और फ्लूइड की कोई फिक्स्ड शेप नहीं होती और ये उसी की शेप ले लेता है जिसमें हम इसको डालेंगे, जिस कंटेनर में डालेंगे, ठीक है। और फ्लूइड में क्या आता है भाई? फ्लूइड में आता है लिक्विड और गैसेस दोनों आते हैं, लिक्विड एंड गैसेस, ठीक है। लिक्विड को आप किसी चीज़ में भी डाल दो उसी की शेप ले लेगा। लिक्विड को आप ऐसे गिलास में डाल दो ऐसा बन जाएगा, ऐसे में डाल दो ऐसा बन जाएगा। ऐसी गैस है, गैस को गुब्बारे में डाल दो ऐसी हो जाएगी, उसी शेप में बन जाएगी। तो फ्लूइड में क्या आता है, लिक्विड और गैसेस दोनों आती हैं, ठीक है। तो जो फ्लूइड है वो भी FRICTION पैदा करता है। कैसे? फ्लूइड FRICTION और या इसको ड्रैग भी कह सकते हैं। A force that opposes any relative motion between the surface of two object in contact, ठीक है। जैसे सॉलिड में होता है FRICTION, वैसे ही फ्लूइड में भी क्या होता है भाई, FRICTION होता है। जब फ्लूइड में हम कोई चीज़ मूव कराएँगे तो हमें क्या, किसका सामना करना पड़ेगा, फ्लूइड FRICTION का सामना करना पड़ेगा। अब नेक्स्ट है the force of fluid FRICTION on a object in a fluid depends on. जो फ्लूइड FRICTION किस पे डिपेंड करता है? नंबर एक, nature of the fluid. Fluid का नेचर कैसा है, ठीक है। पानी में अलग तरह से मूव करेगी कोई चीज़, ठीक है। अगर शहद में मूव करानी है तो अलग तरह से मूव करेगी, यानी कि कैसा उसका नेचर है, फ्लूइड का नेचर कैसा है। मिट्टी के तेल में अगर मूव कर रही है कोई चीज़, उसकी स्पीड अलग होगी, पानी में अलग होगी और शहद में अलग होगी। तो नेचर ऑफ द लिक्विड पे भी डिपेंड करता है, ठीक है, FRICTION, फ्लूइड का नेचर कैसा है। नंबर दो, shape of the moving object. Shape पे भी क्या करता है, shape of the moving object, shape पे भी जो ये फ्लूइड FRICTION डिपेंड करता है, ठीक है। अगर शेप, जैसे मान लो, चलो आगे करते हैं इसको, speed of the moving object, और तीसरा है speed of the moving object. Moving object की स्पीड पे भी ये डिपेंड करता है। जैसे मान लो कि हम एक साई, साइकिल, चलो मोटरसाइकिल चला रहे हैं, मान लो हम धीरे धीरे मोटरसाइकिल चला रहे हैं तो हमें हवा इधर से क्या लगेगी, धीरे धीरे ही लगेगी। आप करके देखना, मोटरसाइकिल हमने तेज कर दी तो हमें हवा भी क्या कर लगेगी भाई, तेज लगेगी। तो जैसे जैसे हम स्पीड बढ़ाएँगे हवा भी हमें क्या करेगी, अपोज करेगी, हवा का FRICTION भी बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। अब शेप, शेप के बारे में अब हम पढ़ेंगे। The fluid FRICTION can be minimised by giving a special shape. Fluid FRICTION को हम एक स्पेशल शेप देकर मिनिमाइज कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, और उस स्पेशल शेप को बोलेंगे स्ट्रीम लाइन शेप। ये इंपॉर्टेंट है, कर लेना। To the object moving through the fluid.
आपने देखा होगा ये मछली है, जैसे मान लो ये मछली है, ठीक है, ठीक है, तो जब ये मछली वगैरह जो तैरती है, जो इसमें तैरती है, पानी में तैरती है, तो उसकी शेप कैसी होती है, ठीक है। तो और या एरोप्लेन है, एरोप्लेन की शेप कैसी होती है, तो जो ये शेप हैं ये क्या होती हैं, स्पेशल शेप्स हैं। ये मछली इस तरह से बनी हुई है कि वो आसानी से पानी में तैर ले, ठीक है, उसका जो फ्रिक्शन है वो बहुत ही कम हो जाए, ठीक है। तो भगवान ने ऐसा बना रखा है इनको कि इनकी शेप, क्योंकि ये पानी में पानी में होती हैं मछलियाँ, इनकी शेप ऐसी बना रखी है कि वो आसानी से फ्रिक्शन, जो पानी का जो फ्रिक्शन है, फ्लूइड फ्रिक्शन है, वो बहुत कम लगे और ये आसानी से तैर लें। ऐसी पक्षी, पक्षियों की भी शेप ऐसी होती है कि वो, क्योंकि वो हवा में उड़ते हैं, उनकी शेप ऐसी होती है कि वो हवा में आसानी से उड़ सकें, ठीक है। तो आदमी ने भी इन दोनों का यूज़ करके जो नाव होती है, जो किश्ती होती है, वो अधिकतर किसके शेप की होती है, मछली के शेप की होती है। और जो एरोप्लेन हवा में उड़ता है वो वो पक्षियों के शेप का होता है, बर्ड लाइक होता है वो, ठीक है। तो आदमी ने भी उनको देख के, प्रकृति की में जो चीज़ें हैं, जानवर हैं, उनको देख के अपना भी क्या बना लिया भाई। जैसे हवाई जहाज़ किसकी शेप का होता है, बर्ड की शेप का होता है। और नाव किसकी शेप की होती है, नाव होती है शेप मछलियों की शेप की होती है, ठीक है। और इसी को ही क्या बोलेंगे, स्ट्रीम लाइन शेप बोलेंगे, यानी कि शेप पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे एक कागज़ लिया हमने, एक कागज़ को ऐसे ऐसे कर दिया, ठीक है, और यही कागज़ था ये। अगर एक कागज़ को हमने ऐसे बना दिया, इसका गोली सी बना दी, गेंद बना दी, और एक कागज़ ऐसे ही रखा, सेम कागज़ था ये, ठीक है, दो कागज़ लिए सेम थे, एक को ऐसे कर दिया, एक को। जब इन दोनों को ऊपर से घेरोगे तो ये वाला कागज़ क्या हो जाएगा भाई, आसानी से नीचे आ जाएगा, जल्दी नीचे गिर जाएगा, ठीक है। और ये वाला क्योंकि इसका एरिया ज़्यादा है, इस इस कागज़ को भी सेम हाइट से गिरोगे तो ये कागज़ देर में गिरेगा, क्योंकि इसका फ्रिक्शन शेप के कारण क्या हुआ, इसका फ्रिक्शन ज़्यादा हो जाएगा, हवा में फ्रिक्शन ज़्यादा हो जाएगा, इसको ज़्यादा हवा टक्कर मारेगी, अपोज करेगी, ठीक है, तो ये देर में गिरेगा, ठीक है। और इसकी इसका एरिया जब हमने इसकी गेंद बना दी तो क्या होएगा, एरिया कम हो गया, एरिया कम होने के कारण ये आसानी से नीचे गिर जाएगा, जल्दी नीचे गिर जाएगा, ठीक है। यानी कि जो इसको हवा है इसको कम टक्कर मारेगी, इसको कम अपोज करेगी, कम फ्रिक्शन होगा इसका, और इस केस में ज़्यादा होगा, तो शेप पे डिपेंड करता है। तो ये हमारा चैप्टर हो गया कंप्लीट, ठीक है। और आपने इस इस वीडियो को सभी को शेयर करना है और मुझे कमेंट करके बताना है कि किस किस ने वीडियो को शेयर किया, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।